बात करेंगे सीएम योगी की जिनोंने राज्ज में सडकों को गढधा मुक्त करने के लिए व्यापक अभियान चलाने का निर्देश दे दिया है 15 नवंबर ये डेडलाइन है और इस अभियान को पूरा करा ही जाएगा ऐसा कहना है मुख्यमंत्री योगिया अधिकारियों को निर्देश दे दिया है सडक निर्मांड के साथ साथ उसके रख रखाओ का भी पूरा ध्यान रखा जाना चाहिए सडक निर्मांड से जुड़े सभी विवाग इस संबंद में व्यापक कार योजना तयार करें और द्योगी क्षेत्र क्रिशी मंडी क्षेत्र में अच्छी सडकों का हुना बेयत जरूरी है सडकों को वो सिर्फ बनाना काफी नहीं है उसको मेंटेन भी करना होगा सीधा रुकरते हैं हमारे सऑ योगी अनुभव का और जानकारी लेते हैं कि आकर्कार ईसी कौन सी रिपोट मिली है अनुभव क्यूंकि देखे ये मुख्यमंटरी ऐसे हैं जो लगातार दौरों पर रहते हैं तो मुख्यमंत्री को कौन बताएगा कहा कहा कि सड़के खराब है उससे पहले ही वो नाप लेते हैं अब पहुँच जाते हैं तो क्या ये सारा उनका अपना अनुबव है या फिर पीछे से भी कोई रिपोर्ट आई है कि सड़कों के आलट ठीक नहीं है जलों के दौरे पर रहते हैं और वो एक मुख्यमंत्री है जिनोंस दौरा किया है किसी भी मुख्य मंत्री ने उतना दोरा यूपी का नियू किया है और इसलिए हर फीडबैक उनके पास रहता है कहां क्या इसी थी है चाहे कानून विश्था की बात कर ले चाहे इंफ्रेस्ट्रक्चर की बात कर ले और खुद मुख्य मंत्री ने कल जब अधिकारियों के साथ बैटा की तो साफ तोर पर कहा कि बाई प्रदेश की सलकों में गड़े है 15 नौमबर तक एक अभियान चलाएए गड़ों को बरिये सलकों पर गड़े ना रहने पाए ना केवल PWD विबाग बलकि जैसे जो हम कहें कि जो आवास विकास की सलके हैं जो गन्ना की सलके हैं जो पंचाइती राट की सलके हैं जो चीनी विबाग की सलके हैं हर एक सलक के लिए साफ तोर पर कहा है कि 15 नौमबर तक सभी विबाग उनसे जुड़ी जो सलके हैं उनके गड़ों को भर दे यानि गड़ा मुक्त अभियान चलाया जाए 15 नौंबर तक और सभी सब्सक्राइब को ठीक किया जाए कि मैंत पूर्ण यह है कि कल से अगर हम बात करें तो जो 81 भारती रोड कॉंग्रेस की शुरुवात लखलों में होगी और उससे पहले मुक्त मंद्री समिच्छा बैटक कर रहे थे कि किस तरीके से पूरा कारिक्रम होगा केंज सरकार के मंत्री आएंगे तमाम अन्य मंत्री भी आएंगे और पंद्रस दोसे जादा डेलीकेट आएंगे चर्चा यही होगी कि कैसे गुणवत्ता पूर्ण सडके बनाई जाए ना कि बिल्कुल होनी भी चाहिए अनुबब जरा देखिए हैं वदोही से जो ट्रक्स आते जाते हैं वो रास्ते उनकी सडकों की आलत ऐसी है कि वहां के व्यापारी परिशान रहते हैं गड्डे भरे जाते हैं लेकिन वो कैसे भरे जाते हैं खाना पूर्ती है या वाकई निजात है समस्याओं से यह सोचने वाली बात है देखते हैं कि इस पर क्या स्टेप लि एबीपी गंगा खबर आपकी जबापकी